आसिफ सुहाफ हमारे साथ जुड़े हुए हैं। आसिफ, जम्मू कश्मीर की बात करें तो पीडीपी और एनसी लगातार Rahul Gandhi के साथ नजर आ रहे हैं। क्या आने वाले चुनाव में जम्मू कश्मीर में इस यात्रा का फायदा होता हुआ दिखेगा? कैसे वहां पर सियासी दलों का समर्थन कांग्रेस को मिल रहा है, वो कैसे अपने भविष्य को देख रहे हैं, इसके बारे में जानना चाहेंगे आपसे।
देखिए अभिलाषा, सबसे पहले तो यहाँ मौसम काफ़ी ठंडा है, ठंड बहुत ज़्यादा है, लेकिन राजनीति में काफ़ी गर्माहट पिछले कई दिनों से लगातार देखी जा रही है, जब से Rahul Gandhi की भारत जोड़ो यात्रा ने जम्मू कश्मीर में प्रवेश किया है। जम्मू में भी हमने देखा कि नेशनल कॉन्फ्रेंस और पीडीपी दोनों पार्टियां कांग्रेस के साथ खड़ी रही और इसी तरह से कश्मीर घाटी में भी नेशनल कॉन्फ्रेंस और पीडीपी के अलावा जो दूसरे गुपकार अलायंस की पार्टियां हैं वो सारी केवल सीपीआईएम को छोड़कर इस रैली के साथ साथ चली। यहाँ फारूक अब्दुल्ला ने पहले ही जम्मू में खुद रिसीव किया था जब एंट्री हुई थी Rahul Gandhi की, और उसके बाद जब कश्मीर घाटी में एंट्री हुई तो उमर अब्दुल्ला ने Rahul Gandhi को रिसीव किया और उसके बाद महबूबा मुफ्ती ने अपने पूरे परिवार सहित, अपनी बेटी और मां के सहित Rahul Gandhi के साथ कदम से कदम मिलाकर दक्षिणी कश्मीर में पैदल यात्रा में शिरकत की। तो जाहिर सी बात है कि जो जम्मू कश्मीर में कांग्रेस इस यात्रा से पहले बिखरा हुआ पहले नजर आ रहा था। गुलाम नबी आज़ाद के निकलने के बाद कांग्रेस के कई वरिष्ठ नेता लगातार कांग्रेस पार्टी छोड़कर गुलाम नबी आज़ाद की डीएपी में शामिल हो रहे थे। तो इस यात्रा ने केवल ना केवल कांग्रेस को मजबूती दी, जो सारे लीडर्स चले गए थे मैक्सिमम 90% आज़ाद की पार्टी से निकलकर वापस कांग्रेस में शामिल हो गए, कांग्रेस के अंदर जो इनफाइटिंग थी वो खत्म हो गई।
हम्म।
तो कांग्रेस को पूरी तरह से जोड़ने में Rahul Gandhi सबसे पहले यहाँ कामयाब रहे और उसके बाद जो दूसरी नेशनल कॉन्फ्रेंस सबसे बड़ी पार्टी जम्मू कश्मीर की आज भी यहाँ पर मानी जाती है, और उसके बाद पीडीपी, ये सारी पार्टियां भी काफी मजबूती के साथ Rahul Gandhi के साथ जुड़ गई, जिसके चलते हमने देखा कि लोगों का कितना बड़ा रिस्पॉन्स इस यात्रा के दौरान देखने को मिला। और जाहिर सी बात है कि इसका फायदा जरूर आने वाले विधानसभा चुनाव में यहां पर देखने को मिलेगा और जो बीजे की, बीजेपी के खिलाफ सेंटिमेंट है वो सीधा-सीधा एनकैश होगा इस अलायंस के थ्रू।
जी।
अगर Rahul Gandhi नेशनल कॉन्फ्रेंस और पीडीपी के साथ मिलकर चुनाव में उतरते हैं गुपकार अलायंस के साथ, तो जाहिर सी बात है इन्हें काफी फायदा होगा। लेकिन उसके बावजूद भी कांग्रेस को मजबूत करने में, कांग्रेस को जोड़ने में Rahul Gandhi यहां पर बिल्कुल कामयाब नजर आए।
जी।
जी अभिलाषा।
बिल्कुल बिल्कुल, ये तमाम सवाल हैं, कितने काम।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News 24.